IPL 2024 में बदल जाएगी चैनी सुपर किंग्स की ओपनिंग जोड़ी रितुराज गायकबार के साथ ओपन करेगा ये विस्पोटक बलेवाज जानेंगे क्या है पूरी खबर वीडियो को पूरा देखें चैनल को सब्सक्राइब करें IPL 2024 ऑक्सन से जुड़ी कई बड़ी अपडेट आ रहे हैं अगर आप IPL से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन करें लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगी IPL 2024 की तैयारियां सुरू हो चुकी हैं बहुत ही जल्द हमें ऑक्सन देखने को मिलेगा सभी टीमों ने अपनी अपनी तैयारियां भी सुरू कर दी है चैनी सोपर किंग्स की बात करें तो चैनी सोपर किंग्स की टीम ने IPL 2023 में बहतरी इंपर दर्शन करते हुए पाँचवा IPL का खेताब अपने नाम किया था दोनी की कप्तानी में चैनी सोपर किंग्स की टीम काफी मजबूत नजर आ रही थी और फाइनल मुकाबले में चैनी की टीम ने गुजराथ टाइटन्स को माते दी थी IPL 2023 में चैनी सोपर किंग्स की ओपनिंग जोड़ी काफी मजबूत थी रितुराज गायकवाड के साथ डैवन कौन बे ओपन करते हुए नजराय थी लगभग हर मुकाबले में दोनों ही खिलाडियों ने चैनी की टीम को अच्छी सुरुआते दिलाई थी अगर चैनी सोपर किंग्स की टीम ने खिताब जीता था तो उसमें रितुराज गायकवाड के अलावा डैवन कौन बे का महत्पून योगदान रहा था हलाकि यव जो रिपोर्ट सा रही है उसके हिसाब से आईपेल दोहजार चौवीस में चैनी सुपर किंग्स की ओप्रिंग जोड़ी में हमें बदलाओ देखने को मिल सकता है दरसल चैनी सुपर किंग्स की टीम और उस्टेलिया के बिसपोटक बल्लेवाज ट्रैविस हेड को खरीट सकती है सीधा सा मतलब है कि जहां रितुराज गायकवाड के साथ ट्रैविस हेड ओप्निंग में खेलेंगे तो बहीं डैवन कॉन बे नम्मर तीन पर वल्लिवाजी करने के लिए मैदान पर उतर सकते हैं आपको बता दे इसके अलावा चैनी सुपर किंग्स की टीम में हमें और भी बदलाओ देखने को मिल सकते हैं कई बड़े खिलाणियों को उक्षन से पहले रिलीज किया जा सकता है इसके अलावा चैनी की टीम उक्षन में कुछ नए चेहरों को मौका दे सकती है कि लगता है आई पिल दोहजार चॉबीस में चैनी सुपर किंग्स की ओपनिंग जोड़ी क्या होनी चाहिए आप अपनी राए नीचे कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें